तो आज जो मैं डिस्कस करूँगा पढ़ाई में तेज होने के लिए मंत्र क्या है, मैं फोर टिप्स बताऊँगा जो है इस मंत्र का आप यूज करके आप पढ़ाई में स्मार्ट और तेज बन सकते हैं। तो कौन कौन से मंत्र हैं? और सबसे पहला जो है आपको गायत्री मंत्र का जाप करना पड़ेगा। आपको डेफिनेटली गायत्री मंत्र तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आता ही होगा कि ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। इस मंत्र का अगर आप जाप करते हैं तो आपका माइंड डेफिनेटली जो है शांत हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप जो है गायत्री मंत्र का सबसे पहले आप जाप कर लें। फिर उसके बाद पहला जो है गायत्री मंत्र का आप जाप कर लें, गायत्री मंत्र का सबसे पहले जाप कर लें। और फिर उसके बाद दूसरी टॉपिक, दूसरी पॉइंट अगर मैं बात करूँ तो दूसरा पॉइंट है कि कि आप मेडिटेशन करें। मेडिटेशन जब करेंगे किसी भी चीज़ को, कैसे कि आपका टारगेट है किसी भी सब्जेक्ट पे, अगर आपका टारगेट किसी भी टॉपिक पे, तो इस टॉपिक को लेके अगर मेडिटेशन करते हैं तो भी आप जो है मेडिटेशन के थ्रू इस चीज़ पे आपका जो है पकड़ अच्छा होगा और आप अच्छे से इस चीज़ में परफेक्ट हो जाएंगे। तो सबसे सेकंड पॉइंट जो है meditation. Meditation is the very important for life. Okay, तो मेडिटेशन यहाँ पे हम मेडिटेशन रख देते हैं कि मेडिटेशन उस पर करना है और जिस टॉपिक पे आप पढ़ाई कर रहे हैं या जिस टॉपिक का पे आपका जो है सिलेबस है, इस पे मेडिटेशन करें। फालतू चीज़ पे मेडिटेशन करने से कोई फ़ायदा है नहीं। और थर्ड पॉइंट अगर मैं बात करूँ तो थर्ड पॉइंट आपका जो है गायत्री मंत्र आपने जाप कर लिया और फिर उसके बाद मेडिटेशन कर लिया, और जिस चीज़ पे आप टारगेट बनाएं, जैसे कोई भी चीज़ पे आप टारगेट बना रहे हैं, इस टारगेट को पूरा करने के लिए अपना टाइम टेबल बना लें। जब टाइम टेबल बना लेंगे तो डेफिनेटली आप इसी जो है कुरिकुलम से इस वर्क, इस टॉपिक पे काम करेंगे, इस प्रोजेक्ट पे काम करेंगे। तो कुरिकुलम बनाना बहुत ज़रूरी है, तो अपना टारगेट बना के चलें। फोर्थ अगर मैं बात करूँ, फोर्थ में अगर मैं बात करूँ, ऐसे जो है जब भी कोई भी चीज़ पढ़ेंगे तो आपको डेफिनेटली जल्दी याद हो जाएगा और मेडिटेशन करने से, और जब याद हो जाएगा तो आपको किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो सिंपली गाइस, तो आज जो है टारगेट टारगेट बना के चले, फिर हम जो है जो है लर्निंग परफेक्ट होगा, इससे लर्निंग परफेक्ट हो जाएगा। ओके, इस यही चार चीज़ फॉलो करें, अपने जो है पढ़ाई में परफेक्ट हो जाएंगे। यही पढ़ाई पढ़ाई में तेज होने के लिए यही जो है छोटा सा मंत्र है। तो सिंपली गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you so much.